आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इस क्वेश्चन में बोल रहा है यदि दो बहुपद f ऑफ x और g ऑफ x जो पूर्ण गुणांक सहित है, जो x इक्वल टू इतना पर x equal to one by two पर शून्य हो जाता है, तो f ऑफ x और g ऑफ x का HCF क्या होगा। तो इस तरह का सवाल को जो है ना बहुत सिंपल से बनाना है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं कि f ऑफ x माने g ऑफ x और, और f ऑफ x दोनों का जो शून्यक है, दोनों का है ना कॉमन शून्यक, कॉमन शून्यक जो है वो क्या है, कॉमन शून्यक हम लोग बोल सकते हैं x equal to one by two है, ठीक है, x equal to one by two है। अब अगर मान लेते हैं हम इसको इधर ले आएंगे, ठीक है, इसको इधर ले आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, कुछ इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। यानी ये क्या हो जाएगा, हम लोग बोल सकते हैं अर्थात, अर्थात हम लोग बोल सकते हैं कि x minus one by two जो है, x minus one by two है ना, f ऑफ x और, और g ऑफ x का कॉमन गुणनखंड है, कॉमन गुणनखंड है, गुणनखंड है, ठीक है। अब आगे देखिए, अब यहाँ पर देखिए ये जो है यहाँ से यूं समझ लीजिए, यहाँ से देखिए, सॉरी यहाँ से अगर मान लेते हैं यहाँ से ये जो है ना x minus one by two equal to zero है। अब यहाँ पर अगर इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टू एक्स ये वन हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, इक्वल टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर two x minus one equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ, तो हम लोग बोल सकते हैं कि इसलिए हम लोग यहाँ पर बोल सकते हैं कि इसलिए जो है ना, इसलिए टू एक्स माइनस वन भी f ऑफ x और g ऑफ x का कॉमन गुणनखंड है, गुणनखंड है। इसलिए इम्प्लाई दैट दोनों का f ऑफ x और g of x, g of x का HCF HCF ये क्या हो जाएगा, बराबर होगा टू एक्स माइनस वन होगा। अब हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं कि कौन सा ऑप्शन सही बोल रहा है, ठीक है। तो ये ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आई होप आपको ये सॉल्यूशन और कंसेप्ट समझ में आ गया। और अगर समझ में आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करने मत भूलिएगा। Thank you so much.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।